गायत्री महामंत्र एक बार मेरे साथ दोहराओ। ओम भूर्भुवः स्वः तस्य वितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। धर्म की चर्चा आपके साथ चल रही है और धर्म का जो आखिरी सोपान है सहकार की बात उसमें कही गई है। धर्म का अगर सारस्वत स्वरूप आपको समझना है तो परस्पर का जो संबंध है उसी को सहकार कहते हैं। जीवन में समावेश जब इन तत्वों का होने लग जाए और सब में अपना ही स्वरूप परिलक्षित होने लग जाए, प्राणी मात्र में अपना आपा दृष्टिगोचर होने लग जाए, तो समझ लेना व्यवहार में उदारता का समावेश होने लग जाएगा। इसी को परमार्थ परायणता, सहयोग और सहकार की भावना इसी के अंदर से विकसित होकर के आएगी। सारा का सारा विश्व ही एक कुटुंब है। इसको विकसित करने के लिए पारिवारिक पारिवारिकता की भावना का समाविष्ट होना बहुत जरूरी है। भाव संवेदनाओं का जागृत करना बहुत जरूरी है। ये विकसित हो जाएं और सीमाओं को लांघने लग जाएं, आदमी के स्वार्थ की सीमाओं को लांघने लग जाएं, कोई परायापन ना रह जाए। इसके लिए मित्र, बंधु, सखा सब दिखने लग जाएं। समष्टिगत हित की बात हम सोचने लगे, मात्र अपने परिवार की सुख साधनों की, सुविधाओं की या अपने जीवन के लिए स्वर्ग की बात ना सोचें।
सबके लिए सोचें, सबके लिए। तो जो हमारी संकीर्णता है वो अपने आप छुप गौण होने लग जाएगी, अपने आप गौण होने लग जाएगी। हित की बात यह है कि हम सबकी बात को सोचें। सहकार की महिमा परम पूज्य गुरुदेव बताते हुए कहते हैं कि उसकी स्थिरता और प्रगति का जो सहकार के द्वारा ही उसी पर वो निर्भर करती है। परिवार, समाज, शासन, इनके माध्यम से तो समूह बनते हैं। मनुष्य की सर्वश्रेष्ठता इसी आधार पर आंकी जाती है कि वो बुद्धि तत्व का विवेक के द्वारा, जैसे हम संसार में अंधेरा हो जाने पर लाइट को जला करके सही स्थिति का पता लगाते हैं और फिर काम को करते हैं, इस अज्ञानता से भरे हुए जीवन में भी हमें उस विवेक का सहारा लेना पड़ेगा और अपनी कर्तव्य परायणता, परोपकार, प्रेम, सहयोग, सहानुभूति, सहृदयता और संवेदनशीलता के गुणों को अपने अंदर जागृत करना पड़ेगा। आज चारों तरफ देखोगे तो इन्हीं गुणों का पूर्ण रूप से अभाव है। सहकार की बात आपसे कर रहा हूं। सहकार ना होने के कारण ही स्वार्थ उभर करके आया है। स्वार्थ का अपना कोई अस्तित्व नहीं होता। मनुष्य इन गुणों का पूर्ण रूप से अपने जीवन में प्रतिपादन करे इन गुणों को अस्तित्व में लाए और इनका प्रतिपादन करते हुए मनुष्य को सृष्टि का सर्वश्रेष्ठ प्राणी होने का जो भगवान ने इसको दायित्व दिया है, अपने उस दायित्व को पूर्ण करे, ना कि अहंकार करे। मनुष्य की प्रगति का सारा का सारा रहस्य उसकी सहकार की भावना के अंदर निहित है। वरना इंसान इस दुनिया के अंदर छितराई हुई शक्ति के समान है। जो व्यक्ति स्वार्थी हो, उसके जीवन में दोष दुर्गुण पैदा होना स्वाभाविक है। प्रत्येक चीज को, पानी को साफ सुथरा रखना पड़ता है तो उसे टंकी में भर करके ढक करके रखना पड़ता है, उसकी स्वच्छता को कोई आंच ना आए। ऐसे ही दोष दुर्गुण समाज में है, अपनी गरिमा को बचा करके रखना होता है। आज आप देखते होंगे सभी विचारशील हिलमिल करके रहते हैं, मिल बांट करके खाते हैं। इसी में दूरदर्शिता और गरिमा है। सहयोग करने वाले सहयोग ही पाते हैं। एकांकीपन की क्षुद्रता अपनाने वाले वो एकांकी ही रह जाते हैं। ये स्पष्ट रूप से आपको मान लेना चाहिए और देख लेना चाहिए कि सहयोग की ताकत कितनी बड़ी है।
मैं दोबारा से कह रहा हूं, कोई व्यक्ति कितनी भी मुसीबतों में फंस गया हो, पर जब उसके सहयोग करने वाले होते हैं तो हर मुसीबत में से उसको निकाल लाते हैं, और जिसके सहयोगी नहीं रह जाते हैं, थोड़ी सी भी परेशानी आ गई तो उसके लिए पहाड़ जैसी मुसीबत बनकर के खड़ी हो जाती है। परम पूज्य गुरुदेव कहते हैं, स्वार्थी व्यक्ति अत्याचारी होता है। धर्म, पंथ, संप्रदाय आदि के नाम पर विश्व में जितने भी अत्याचार हैं, लूट हैं, मारकाट हैं, विघटन है या हो रहे हैं, उनके पीछे और कोई चीज नहीं है, मात्र स्वार्थ है। स्वार्थियों की अपनी हित कामना अपने स्वार्थ के अंदर ही निहित रहती है। भले ही इस कुचक्र की रचना में वो विनष्ट हो जाएं, उसको वो मंजूर कर लेंगे, पर स्वार्थ को छोड़ने के लिए वो तैयार नहीं होते। स्वार्थ में अंधे अत्याचारियों के हाथ में अगर धर्म होगा, सोचिए, अगर स्वार्थियों के हाथ में धर्म होगा तो जनता का क्या होगा? जनता में विषमता स्थापित होती हुई चली जाएगी और मनुष्य समता को रहने नहीं देगा, फिर समानता नहीं रह जाएगी। धनिक और धनी होता चला जाएगा, संतुलन नहीं बनाएगा। विद्वान, राजनेता, शासकगण ये सब अपने स्वार्थों को पूरा करते चले जाएंगे। श्रमिक मजदूरों में गुलामी का भाव आदत में विकसित होता चला जाएगा। धर्म के बहाने लोग अनहोनी बातों को चमत्कार के रूप में विश्वास दिला करके धर्म के नाम पर अज्ञानता के पाखंड को फैला करके अपने स्वार्थों को छल छद्म के द्वारा पूर्ण करते चले जाएंगे। चालाक धूर्त लोग अपना काम इसी आधार पर बनाते हैं। मजदूर, अनपढ़, अज्ञानी लूटते रहते हैं और बड़े बड़े मठाधीश, महंत, पोप, पंडे, पुजारी, मौलवी, मुल्ले, ये सब उस अज्ञानता का फायदा उठा करके मौज को उड़ाते हैं और लोगों को बार बार लूटते रहते हैं। स्वार्थ का विग्रह कुचक्र जो आज समाज के लिए भयंकर विष के रूप में छाया हुआ है, जिस ये जिस किसी के जीवन में आया है उसको नष्ट करके ही छोड़ता है। जो देता है वो पाता है, जो रखने का प्रयास करता है वो अंततः हानि ही उठाता है। इसलिए सहयोग पूर्वक सुगठित समुदाय बना करके, मिलजुल करके हमें अपने जीवन को जीना चाहिए। वर्तमान स्थिति तक आज जिस तक आदमी आकर के पहुंच गया है, उसके पीछे उसकी यही सोच का, स्वार्थ की सोच ही काम करती रही है, जिसके कारण आज आदमी की ये स्थिति जो दीनहीन बनकर के खड़ी हो गई है, और कोई कारण नहीं है। सामूहिक प्रयासों के बल पर आज कितने बड़े बड़े काम हुए हैं। ठोर ठोस और स्थायी सहकार उद्देश्य के लिए जिन कार्यों के पीछे लोकहित होता है, उनमें सहयोग देने की लोक श्रद्धा उतनी ही उमड़नी चाहिए। जो संसार की व्यथा रूपी रात्रि में चंद्रिमा चंद्रिका के समान सिद्ध होती है, रात के अंधेरे में और कोई सहारा नहीं होता है। तारे तो टिमटिमाते रहते हैं, पर चंद्रमा ही है जो अपने प्रकाश को बखेरता है। सामूहिकता भी एक ऐसी ही शक्ति है जिससे सारे संसार को जीता जा सकता है। निर्बल वर्ग भी जब अपनों को साथ लेकर के खड़ा हो जाता है तो शक्तिवानों को भी उसके पीछे पराजय को स्वीकार करना पड़ता है। निजी अथवा वर्ग स्वार्थ के लिए जो प्रयत्न किए जाते हैं, लोग उन्हें स्वार्थ से प्रेरित मानते हैं और सोचते हैं जिनका लाभ है वो ही श्रम करें, अन्यों को उनसे क्या उद्देश्य है। पर जहां न्याय का औचित्य पीड़ितों की सहायता का प्रश्न आता है, वहां सभी का मन, सभी की कामनाएं, सभी की कहिए जो इच्छाएं हैं उनमें योगदान करने के लिए अंदर की चेतना जब उमंगती है, जोर मारती है, तभी सुखकर सहकार सहयोग की भावना विकसित होती है। एक बात फिर से कह रहा हूं, यह भावना अगर विकसित होगी तो समूह में होगी, समूह के बगैर नहीं होगी। व्यक्तिगत स्वभाव और चरित्र तो इस योग है बनाया ही नहीं जा सकता। व्यक्तिगत स्तर पर प्रयास किया जा सकता है, परंतु सहकार आपको लेना ही पड़ेगा, सहयोग आपको लेना ही पड़ेगा। लोग इसकी प्रमाणिकता पर विश्वास कर सकें, जिन भी कामों में हाथ डाला वे सभी ऐसे हों कि जिनके साथ लोकहित जुड़ा हुआ हो। मानव परहितकारी सहकारी भावना को विकसित करे और महामानव बनने की बात को करे। याद रखना, अगर ये भावना अंदर से जग गई, क्या भावना जग गई कि मुझे तो महामानव बनना है, तो उसे महामानव बनने के लिए महान आदर्शों का सहारा लेना ही पड़ेगा। यह सहयोग की बात कह रहा हूं। अगर उन महान आचरणों को वो उतारना चाहता है तो जो महान बने हैं उनके चरित्र को उसको अपने चिंतन में उतार करके कर्म में उसको लाना ही पड़ेगा। वो किसी को इतिहास को या किसी के साक्षात जीवन का साथ लेकर के महान बनेगा। कल मैंने कहा भी था, एक बच्चा, बढ़ई का बच्चा, लकड़ी आरी बिसुली लेकर के अपने बाप से छुप करके बाप की नकल लकड़ी पर करने लग जाता है और कुछ कुछ करके रख देता है। जो गैर संप्रदाय का यानी कि बढ़ई नहीं है, उसका समझदार से समझदार व्यक्ति करेगा, उस घर का छोटा सा बच्चा उस काम को करके दिखा देगा। ये पैतृक गुण है। मानव के अंदर भावना है, परंतु उसे जागृत करने की आवश्यकता है। मैं फिर से कह रहा हूं, मानव के अंदर परहित की भावना है। स्वार्थ तो प्रलोभन है जो उसके अंदर, मैं तो कहता हूं स्वार्थ व्यक्ति अगर करता है, प्रलोभन करता है, तो करने के बाद पछताता क्यों है? क्योंकि उसका स्वभाव नहीं है वैसा। वो करता है पर उसका स्वभाव वैसा नहीं है। आत्मनिर्माण की प्रमाणिकता को अर्जन करने के लिए तप, सेवा, साधना आपको करना ही होगा। मैं तो आप लोगों से निवेदन कर रहा हूं, क्यों ना एक प्लेटफार्म बनाया जाए, प्लेटफार्म बनाया जाए। हम इतने सारे व्यक्ति हैं, थोड़ा थोड़ा सा काम करने की बात को सोचें। मैं दस मिनट आज लेट हो गया था प्रवचन में, इसलिए लेट हो गया, मुझे गोमूत्र का इंतजाम करना था, गोमूत्र लेके आना था, जहां इंतजाम किया हुआ है वहां से लेके आना था। बारिश आ गई, अभी भी भीगा हुआ बैठा हुआ हूं।
आदमी को अपने हित साधन की बात करनी चाहिए। भीगा हुआ तो सूख जाएगा, मेरा क्या बिगाड़ लेगा। मेरा समय लग गया और काम हो गया, काम हो गया। कल गोमूत्र का अर्क निकाला था, तीन दवाइयां तैयार करनी शुरू कर दी, रात ही शुरू कर दी थी, आज फिर ले आया, क्रम शुरू कर दिया गया है। निश्चित मानना, इस ग्रुप में से कुछ व्यक्ति बहुत जल्द निकल करके आने वाले हैं। केवल प्रवचन कान से सुन लेना, आंख से देख लेना, इतने भर से काम नहीं चलने वाला। अपने अंदर अगर उस परहित की, परमार्थ की भावना को जगाना है, मैंने अभी कहा है कि एक बहुत बड़ा ग्रुप हम में से निकल करके आने जा रहा है। मैं जैसा महसूस कर रहा हूं, अभी कोनिया क्षेत्र में जो प्रज्ञा पुराण कथा है, उसमें कई परिजन बहुत प्राण प्रण से काम कर रहे हैं, अभी लाइन पे भी हैं। और मैं फिर से कह रहा हूं, अगर कर रहे हैं तो ये मेरा सहयोग है, मेरी प्रशंसा नहीं है उनको, मेरा ये सहयोग है उनको कि वो और आगे बढ़ें, और आगे बढ़ें। अरे कहां आगे बढ़ रहे हैं? ईश्वर की तरफ को जा रहे हैं, उनकी सोच ईश्वर की तरफ को जा रही है। क्या हम सब मिलकर के नहीं बढ़ सकते? क्या वो अकेले कर सकते थे? कोई भी अकेला कुछ नहीं कर सकता। रात कल कुछ कार्यकर्ता, दो तीन कार्यकर्ता गए, सामान खरीद करके लेकर के आए, धूप बत्ती बनाने का, कोई कुछ कर रहा है, कोई कुछ कर रहा है, कोई कुछ कर रहा है, तो काम तो शुरू हो गया।
परमार्थ का काम तो शुरू हो गया, अब तो आप सबको उसके साथ भावना जोड़नी है। दोबारा से कह रहा हूं, वो व्यक्ति अंधा है जो बैठ करके मां बाप की कमाई को खाता है, पर ये नहीं समझता कि मैं ऋणी हो रहा हूं, मां बाप का ऋण मेरे ऊपर चढ़ रहा है। जो ये नहीं सोचता वो अज्ञानी है। मैं पूछ रहा हूं, बगैर सहयोग के क्या जिंदगी को जिया जा सकता है? अगर मां बाप पैदा करके हमें कहीं फेंक देते तो हम क्या कर लेते? कितना बड़ा सहयोग उनका हमारे साथ रहा। इस कार्य को भी जो स्वास्थ्य और मन की बात की गई है, स्वास्थ्य संवर्धन और मन को पवित्र करने की बात कही गई है, अकेला कोई नहीं कर सकता। आप अपने बच्चों को कितने अच्छे से अच्छा बनाना चाहते हैं, हर कोई बनाना चाहता है। विशेष रूप से माता पिता तो अपनी जिंदगी का मुख्य उद्देश्य इसी को समझते हैं कि बस अब बच्चे हो गए और अब बस हमारा एक ही काम है, इन्हें पाल पोस करके एक से एक बढ़िया बना दें। जो हम नहीं कर सके हमारे बच्चे वो करके दिखाएं, हम उनको ऐसे बना करके दिखाएं। परंतु बच्चे भी तो यही सोचें, सहयोग से ही तो ये सब हो सकता है। अकेले बच्चे कुछ नहीं कर सकते और अकेले मां बाप भी कुछ नहीं कर सकते। स्वार्थ या विग्रह बहुत बड़ा विष है, बहुत भयंकर विष है। जैसे शरीर को विष दिया जाए ये मर जाता है, ऐसे ही स्वार्थ के कारण ये जीव, मैं अभी कह रहा हूं कि इंसान को छोड़ करके बाकी किसी योनि में स्वार्थ की भावना है, परमार्थ की भावना किसी में नहीं है। परंतु वो अपनी उन्नति में तो लगा हुआ है। और ये उन्नत हुआ जीव अगर अपनी अवनति करे तो कहां की समझदारी है।
इसलिए ये भयंकर जीव वो है, जहर है, इसको नष्ट करके ही छोड़ना है। अपने किसी भी परिवार के परिजन में ये नहीं रहना चाहिए, सब एक हो जाओ। अगर किसी में दिखाई देता तो उसे मारो, काटो उस जहर को, उसे एक अच्छे इंसान, नेक इंसान बनाओ। सभी को मैं कह रहा हूं, सब मिलकर के इस पर अपनी कार्रवाई करो। इसलिए मनुष्य ने सहयोग पूर्वक समुदाय गठित किए और मिलजुल करके अपना काम करने का, आदान प्रदान करने के रास्ते बनाए। ये क्रम आज से नहीं, अनादिकाल से शुरू हुआ है। इस 50-60 साल के समय में तो मैंने देखा है, क्योंकि इससे पहले के समय को मैं ठीक से नहीं जानता। इतिहास है, बताते थे हमारे बुजुर्ग, बताते थे, परंतु जो देखा है वो ये देखा है किस कदर आज समाज में जहर पैदा हो गया है, इसे बदलना होगा। बड़े बड़े जितने भी काम होते हैं वो सहयोग के आधार पर ही होते हैं। और कोई रास्ता नहीं है उनको करने का। स्वार्थ सिद्धि के लिए भी आदमी गिरोह बनाते हैं। कोई ताश खेलता है, कोई जुआ खेलता है, कोई नशा पत्ती करता है, कोई चोरी करता है, कोई डकैती करता है, वो अपने गिरोह बनाते हैं। अनेक दुष्ट दुरात्मा, कुचाली कुचक्री अपने षड्यंत्र और दुर्भिसंधि रचते रहते हैं। चांडाल चौकड़ियां अपनी खड़ी करते हैं, ऐसे दुस्साहस करते हैं, मरने के साथ साथ मारते भी हैं। ऐसे उद्दंड प्रयत्नों के द्वारा बताइए क्या स्थिति पैदा होगी, मन की स्थिति क्या होगी, मन कैसा होगा ऐसे आदमियों का? क्या उनकी कोई प्रशंसा करने लायक कर्म होंगे उनके? कोई सच्चे मन से समर्थन करता हुआ दिखाई नहीं देगा, ना कोई सच्चे मन से उनको सहयोग देगा।
इसलिए उस स्तर की जो सफलताएं जो सर्वसाधारण को मिलनी चाहिए उनके लिए अपेक्षित है, जिसकी पीठ पीछे भी सराहना हो, वो ऐसी अवस्थाओं वाले परिजनों की स्थिति होती है जो वास्तव में महामानव होते हैं, चरित्रवान होते हैं, सज्जन होते हैं और सज्जनता के संगठन में शामिल होते हैं। जो सोचते हैं, करते हैं, अद्भुत लोकहित का समावेश उनके अंदर होता है। तात्कालिक जो आवेश आता है वो भयभीत करने के लिए आताताई की तरह से काम को अंजाम देता है और दुष्टता के वातावरण को जन्म देता है। याद रखना, दुष्टता की शक्ति बड़ी कमजोर होती है, टिक नहीं पाती। जिसको ऊंचा उठना है उच्छे उसे अच्छे उद्देश्य के लिए अपने आप को लगाना होगा। ऐसे व्यक्ति जो अपने आप को लगाते हैं, ऐसे व्यक्ति जो अपने आप को लगाते हैं, उन पुण्य और परमार्थ के कार्यों में जरा सोच करके देखिए कैसा स्वरूप निकल करके उनका आएगा। करने वाले के पास उसका परिणाम लौट करके उसी के पास जाता है। करने वाले का कर्म का परिणाम लौट करके उसी के पास जाता है। ये नियम है प्रकृति का।
परमार्थी ईश्वर के खेत में श्रम करता है, अपने कर्म के बीज उसके खेत में बोता है। इस व्यवसाय में लाभ ही लाभ है। मनुष्य को सत्प्रवृत्ति संवर्धन के लिए, पतन, पीड़ा और पिछड़ापन हटाने के लिए अपनी क्षमता और अपने संपदा का बड़ा भाग उत्सर्ग करना चाहिए। इससे आत्मा तृप्त होती है। जो अपने लिए कमाता है, आप ही खाता है, गुरुदेव ने उसको चोर कहा है। देख लेना, चोर भी एकांत प्रिय होते हैं। अगर कोई उनकी एकांतता में उनकी शांति को भंग करे तो उसके दुश्मन बनकर के मार काट करने के लिए तैयार हो जाते हैं। जीवन के इस व्यापार में यदि ईश्वर को अपना साझीदार बना लिया जाए, उसके खेत में अपनी खेती को बो दिया जाए, तो लाभ ही लाभ आपको परिलक्षित होंगे। जिन्होंने ये माना कि हमने जन्म लिया है और उसका कोई उद्देश्य है और उस उद्देश्य की पूर्ति के लिए अपने आप को लगाया, वो वास्तव में भगवान के खेत में ही अपने आप को, अपने श्रम सीकरों को बोते हैं। ऐसे व्यक्ति संपदा परमार्थ के माध्यम से लोकमानस को ऊंचा उठाने में पुरुषार्थ करते हैं। वे समाज के प्रति अपने कर्तव्यों को समझते हैं। वे जानते हैं कि उन्हें जो कुछ भी मिला है वो समाज से मिला है, अपनी जरूरत के लिए मिला है, अपनी जरूरत पूरा करते हैं, बचे हुए को समाज को लौटा देते हैं। इसलिए उनके कृत्य समष्टिगत हित में समाविष्ट होते हुए चले जाते हैं। ये परोपकार उन्हें जो आत्म संतोष प्रदान करता है, उसकी तुलना दुनिया के किसी भी वैभव से नहीं की जा सकती। उसकी तुलना दुनिया के किसी भी वैभव से नहीं की जा सकती। तो मैं फिर से कहूंगा, आओ मिलकर के परमार्थ करें।
स्वार्थ की भावना को मिटाएं, परमार्थ की भावना को अपने अंदर जगाएं। मन से ही हमारे अंदर ये क्रिया हो, ऐसा हम मिलकर के करें। जन कल्याण परहित की भावना हमारी हो, सब जगह ये अपनी, चाहे थोड़ा सा करिए, नहीं कह रहे आप ढेर सारा करें, आप जितना बोझ उठा सकते हैं बस उतना ही उठाएं। आप लकड़ी लकड़ी उठा सकते हैं तो बल्ली ना उठाएं, बल्ली ना उठाएं। सहतीर उठाने के लिए तो देखिए, जो डंडा उठाएगा वो कल बल्ली में सहयोग करेगा और परसों सब मिलकर के सहतीर को उठाएंगे, सहतीर को उठाएंगे, लोक कल्याण की भावना को ऊंचा करेंगे। मेरा आत्मिक निवेदन है, ऐसा करें। समय हो चुका है, आज की बात को संपन्न कर रहा हूं। ओम शांति ही शांति ही शांति ही।